अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको एक्स्ट्रा पीस से दो से तीन साल की बच्ची का फ़्रॉक बनाना सिखाऊंगी। तो ये मेरे पास ट्राउज़र कटिंग करने के बाद साइडों से निकले हुए पीस हैं और ये शर्ट कटिंग करने के बाद साइडों से पीस बच गए थे, वो वाले पीसेस हैं। तो चलें जी अपना काम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये मैंने ट्राउज़र का बड़े वाला पीस ले लिया है। इस तरह इसको दरमियान से कटिंग कर लेंगे फोल्ड करके। इस तरह ये हमारे पास एक फ़्रंट के लिए पीस बन जाएगा और एक बैक के लिए। बैक का जो पीस है उसके साइडों पर मैं टू टू इंच के और पीस डालूँगी ताकि इसकी चौड़ाई थोड़ी बढ़ जाए और बाकी सेम इसको ऐसे ही रहने दूँगी। उसके बाद फ्रंट वाला पीस ले लेंगे। ट्वेंटी इंच मुझे फ़्रॉक की लेंथ चाहिए, लेकिन कपड़े पर मैं ट्वेंटी वन इंच रखूँगी। इस तरह इसको पीस को डबल फोल्ड करेंगे। शोल्डर्स की जो चौड़ाई मुझे चाहिए वो फाइव इंच चाहिए, लेकिन यहाँ पर हम सेवन इंच रखेंगे क्योंकि हम बाद में इसको कटिंग करेंगे, इसलिए मैं सेवन इंच पे निशान लगाऊंगी। शोल्डर बाजू का निशान मैं फाइव पॉइंट फाइव इंच पे लगाऊंगी और इस तरह स्क्वायर बना लूँगी। ऊपर से इंची टेप रख के एक निशान मैं फोर इंच पे लगाऊंगी लंबाई वाली साइड पे, और चौड़ाई वाली साइड पे मैं एक निशान थ्री इंच पे लगाऊंगी और एक लाइन ड्रॉ करूंगी। उसके बाद स्केल की मदद से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और इसको कटिंग कर लेंगे। उसके बाद मैं ये शर्ट का पीस ले लूँगी। साइडों पर रख के चेक करूँगी क्योंकि मुझे कितना चाहिए। तो इसकी जो चौड़ाई है वो मैं नाइन इंच रखूँगी क्योंकि इसमें मैं प्लेट्स डालूँगी तो ये इसके बराबर आ जाएगा। दो पीसेस लूँगी, एक एक साइड के लिए और एक दूसरी साइड के लिए। इसकी लंबाई यहाँ से मेज़र कर लेंगे। तो मेरे पास जो लंबाई आई है वो सेवनटीन इंच आई है, तो मैं कपड़े पर एटीन इंच रखूँगी और इस तरह इस पीस को कटिंग कर लूँगी। सेम इस तरह का एक और पीस कटिंग कर लूँगी दूसरी साइड के लिए। तो ये मैंने दो पीसेस कटिंग कर लिए हैं। अब हम इसमें प्लेट्स डालेंगे इन पीसेस में। तो इस तरह हाथ की मदद से इसमें मैं प्लेट्स लगा लूँगी। आप चाहें तो मशीन का टांका फुल बड़ा करके मशीन वाली चुनट्स भी इसमें डाल सकते हैं। मैं तकरीबन हाफ हाफ इंच की प्लेट्स डाल रही हूँ इसमें। सेम इस तरह दूसरे पीस पे भी डाल लूँगी। ये मैं दोनों पीस पे डाल ली हैं। अब उसके बाद दरमियान वाले पीस के साथ इन दोनों को साइडों पर जोड़ेंगे। इस तरह ऊपर वाले कपड़े को हाफ हाफ इंच ऊपर फोल्ड करेंगे और ऊपर से सिलाई लगाएंगे। ये मैं एक साइड का पीस जोड़ रही हूँ, सेम इस तरह आपने दूसरी साइड का पीस भी जोड़ लेना है।
उसके बाद ये मेरे पास लेस है जो मैं इसके ऊपर लगाऊंगी। सेम इस तरह आपने दूसरी साइड पे भी इस लेस को लगा लेना है। ये मैंने दोनों साइडों पर लेस को लगा लिया है। अब उसके बाद इसकी कटिंग करेंगे। इस तरह डबल फोल्ड करके रखेंगे। फाइव इंच पे शोल्डर्स का निशान लगाएंगे। फाइव इंच पे बाजू का निशान लगाएंगे और इसका स्क्वायर बॉक्स बना लेंगे। चेस्ट का निशान सिक्स इंच पे लगाएंगे। फाइव पॉइंट फाइव इंच पे कमर का निशान लगाएंगे और इन दोनों निशान को आपस में मिला देंगे। बाजू की गोलाई कर लेंगे और इनको कटिंग कर लेंगे। अगर आपके पास बैक साइड बराबर नहीं है तो आपने उसमें पीस लगा लेने हैं ताकि फ्रंट के बराबर हो जाए। उसके बाद फ्रंट गले कटिंग करेंगे, लंबाई टू इंच, चौड़ाई में डेढ़ इंच से टू लाइंस ऊपर रख के गोलाई करके इसको कटिंग कर लूँगी। बैक गले की कटिंग करेंगे, लंबाई चौड़ाई डेढ़ डेढ़ इंच रखते हुए मैं इसकी गोलाई करूँगी और इसको कटिंग कर लूँगी। बैक साइड पे मुझे पट्टी लगानी है तो टू इंच का उसका निशान लगाकर पट्टी वाले पीस भी कटिंग कर लूँगी। ये मैंने बैक साइड के लिए पट्टी कटिंग कर ली है, जिसको फ्रॉक की सीधी वाली साइड पर रख के इस तरह ऊपर से सिलाई लगाएंगे। बाद में हम इसको उल्टी वाली साइड पर मोड़ देंगे। इसमें छोटे छोटे कट लगा देंगे सिलाई को बचाते हुए। उसके बाद जो कम वाली साइड थी उसको पूरा ही अंदर वाली साइड पर मोड़ते हुए आपने ऊपर से सिलाई लगानी है और जो ज़्यादा वाली साइड थी कपड़े की उसको तकरीबन हाफ इंच से वन पॉइंट कम रखते हुए बाहर वाली साइड पर मोड़ते हुए ऊपर से सिलाई लगानी है ताकि हमारा एक बटन दूसरे बटन के ऊपर आ जाए। शोल्डर्स को सिलाई लगा लेंगे। ये मैंने अरेब पट्टी कटिंग कर ली थी जो मैं बैक और फ्रंट गले पर लगाऊंगी। इस तरह सिलाई लगाने के बाद मैं इसको उल्टी साइड पर मोड़ लूँगी और ऊपर से सिलाई लगा दूँगी। आप चाहें तो इसको तुरपाई भी कर सकते हैं। हाफ इंच की बैक और फ्रंट के दामन की फोल्डिंग करूँगी।
ये मैंने बाजू के लिए पीस ले लिया है, इसको दरमियान से कटिंग कर लेंगे और डबल फोल्ड करके रखेंगे। ऊपर से डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे और ऊपर से गोलाई कर लेंगे, जिससे फाइव इंच पे निशान लगाएंगे और इसको कटिंग कर लेंगे। बाजू के दरमियान में छोटा सा कट लगाएंगे और शोल्डर्स की सिलाई के ऊपर रख के पहले गोलाई में एक साइड पे सिलाई लगाएंगे और फिर दूसरी साइड पे बाजू को सिलाई लगा लेंगे। हाफ इंच की बाजू की आगे से मुंह की फोल्डिंग करेंगे। बाजू का मुंह मुझे आगे से फोर इंच चाहिए तो मैं फोर इंच पर निशान लगाकर इस तरह ऊपर से फिटिंग का टांका लगा दूंगी। तो जी गाइस, हमारा फ़्रॉक बनकर तैयार हो चुका है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिल वक्त के लिए अल्लाह हाफिज़।